Kamal Nath कमल की शरण में जाएँगे या कांग्रेस के हाथ को मजबूत करेंगे? Kamal Nath जहाँ हैं वहीं रहेंगे या फिर दिल्ली के रास्ते अपने ऊपर चल रही कई एजेंसियों के दबाव में आकर बीजेपी की तरफ चले जाएँगे, बीजेपी के साथ खड़े हो जाएँगे जहाँ ज्योतिरादित्य सिंधिया खड़े हैं, या फिर जीतू पटवारी को मजबूत करेंगे, संगठन के साथ काम करेंगे। चुनाव सर पर है लोकसभा का, तो सवाल यह भी है कि क्या Kamal Nath खुद को राज्यसभा और बेटे को लोकसभा का टिकट कंफर्म करवाकर बीजेपी का पट्टा पहनकर दिल्ली में बीजेपी मुख्यालय से प्रेस कॉन्फ्रेंस कब करेंगे? कई सवाल हैं और कई तरह की बातों के बीच खबर यह आई कि जबलपुर में Kamalnath के करीबी बीजेपी में शामिल हो गए और फिर Kamalnath की बीजेपी नेताओं के साथ मुस्कुराते हुए तस्वीर सामने आई, जिसने हवा और तेज कर दी इस बात की कि Kamalnath अब कमल के हो गए हैं। Bolta Hindustan पर मैं हूँ आपके साथ मिर्जा शाकिर अली बेग। जबलपुर में कांग्रेस मेयर सहित कई पदाधिकारी बीजेपी में शामिल हो गए। कांग्रेस के नगर अध्यक्ष और मेयर जगत बहादुर अपने साथियों के साथ भारतीय जनता पार्टी का दामन थामे हुए नजर आए। जगत बहादुर कांग्रेस के पूर्व मुख्यमंत्री Kamalnath के खास माने जाते हैं। इस बीच Kamalnath की बीजेपी के नेताओं, खासकर मुख्यमंत्री और मध्य प्रदेश के मंत्रियों के साथ मुलाकात की तस्वीर सामने आई, मुस्कुराती हुई। इस तस्वीर पर चर्चा गर्म है कि Kamalnath भी अब कमल की शरण में आ गए हैं या आने वाले हैं। इस तस्वीर से पहले मध्य प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री कैलाश विजयवर्गीय ने Kamalnath को बासी फल बताया। अब सवाल यह है कि एक बासी फल के साथ कैलाश विजयवर्गीय की यह ताजी तस्वीर किस बात के संकेत कर रही है? कैलाश विजयवर्गीय ने Kamalnath के बीजेपी में शामिल होने की चर्चाओं पर बयान दिया। इस तस्वीर से पहले कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि Kamalnath के लिए बीजेपी के दरवाजे बंद हैं। ऐसे ही दरवाजे बंद करने की बात तो गृह मंत्री अमित शाह से लेकर बीजेपी के कई नेताओं ने नीतीश कुमार के लिए कही थी, लेकिन दरवाजे खुल गए और नीतीश कुमार बीजेपी में आ गए। अब यही बात Kamalnath के लिए कही जा रही है। कैलाश विजयवर्गीय कह रहे हैं कि Kamalnath के लिए बीजेपी के दरवाजे बंद हैं। विजयवर्गीय का कहना था कि अगर कोई बाजार में जाएगा तो ताजा फल खरीदेगा ना, बासी फल थोड़ी खरीदेगा। हम उनको यानी Kamalnath को बीजेपी में बिल्कुल नहीं लेंगे, अगर वो आना भी चाहते हैं तो भी उनके लिए दरवाजे बंद हैं।
अब ये दरवाजे बंद करके ये कौन सी मुस्कुराती हुई तस्वीर सामने आ गई जिसने इस बात को गरमा दिया कि Kamal Nath को लेकर बीजेपी के भीतर कुछ चल रहा है। मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम Kamal Nath के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव लड़ी थी। हार के बाद उन्होंने कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद ये खबरें आ रही थीं कि वो बीजेपी में शामिल होंगे। साथ ही कुछ दिन पहले उन्होंने छिंदवाड़ा में यह भी कह दिया था कि कोई किसी पार्टी से बंधा हुआ नहीं है। इसके बाद उन अटकलों को बल मिल गया। Kamal Nath से सवाल किया गया कि बीजेपी में आपके जाने की जानकारी सामने आ रही है, अफवाहें आ रही हैं। उन्होंने कहा कि मीडिया ने ये खबरें उड़ाई हैं। साथ ही उन्होंने अपने पहले के बयान में कहा था, जब उनसे आचार्य प्रमोद कृष्णम के बारे में सवाल किया गया तब इस पर उन्होंने कहा था कि कोई किसी पार्टी से बंधा हुआ नहीं है, ऐसे में जो चाहा जाए वहां जा सकता है। अब देखना होगा कि आने वाले वक्त में बीजेपी की तरफ से बंद किए गए दरवाजे को Kamal Nath खुलवा पाते हैं या फिर एक बासी फल जो कैलाश विजयवर्गीय ने कहा है उसी तरह बीजेपी उनको समझती है। लेकिन Kamal Nath की यह ताजा तस्वीर सभी बयानों से उलट इस बात की चर्चा को अभी भी गर्म बनाए हुए है कि चुनाव की घोषणा से पहले पहले बहुत कुछ हो सकता है।